गाइस वीडियो में डिस्कस करेंगे दुर्दान तो धाका वर्सल श्रॉंग पूर राइडर्स के बीच जो दोस्तों होगा अज का दिन का पहला मैच बीपील का देखो यह मैच कहां पे है यह मैच दोस्तों मिर्पूर धाका में होगा और धाका में टुनामेन का न अब तक दोस्तों टीम कर रहा था वह विन क्या था इरिस्पेक्टीव दोस्तों बैटिंग सेकेंड कर रहा है यह चेजिंग ही फेवर में तो इस मैच में एक टीम जादा श्रॉंग है अगर वह चेसकर लिया समाओ तो दोस्तों यह मैच वन्सैड़िद हो जाएगा अधर्वाइस ये match दोस्तों आप still 60-40 आप बोल सकते हो कि chasing के favor में आपको team बनाना है तो ध्यान से video देखना in-depth analysis करूँगा बहुत ही short होगा पुरा video देखोगे तो इस match के related सभी updates मिलेंगे उससे आप small league plus grand league का परिया combination create कर पाऊगे but still मैं आपको final coverage प्रोवाइड करूँगा टेलिग्राम पर जिसका link इस video के description में आपको मिलेंगे link पर प्रेस करना है और redirect होना है टेलिग्राम चैनल आते है analysis में एक बज़े match start होगा इंडियन टाइम निरपूर धाका में 155 last year से दोस्तों देखो कि तो average score चल रहा है बट ये average score दिन में घटके हो जाता है 130 के करीब ठी 20 matches tournament का हुआ है 8 bet first ने हुए इनका 12 bet second और ये जो 8 bet first दिख रहा है ना 8 में 8 बार दोस्तों ये मीरपूर में सारी हुआ था सिलेट के ground पर तो मीरपूर में आपको सिर्फ चेजिंग करते हुए अब तक दिखा है हर match डीडी अपना एक match जीता आपकी सभी matches हा रहा है डीडी स मत लेना एकदम से मत लेना अगर बैटिंग second होता है स्टिल आप grand league में यूज़ करो बट स्टिल मैं small league के respect में मैं suggestी नहीं करने वाला हूँ मीरपूर में इसका average भी बहुत बढ़िया नहीं है सिर्फ 23 के average 33 सिनिक्स के बाद 699 रन है ठीक है सैम आयूप का अगर पूछो मेर बट definitely आप अगर safe जाना चाहते हो three battles format खेल रहे हो like हमारे old format कुबेरा पे तो इसको यूज़ करो otherwise ignore करो सैफ असार नहीं लेने बाला हूँ दोस्तों इस मैच में अब तक tournament में अच्छा खेला नहीं है मेरपूर में average बहुत अच्छा है differential ले सकते हो क्योंकि आपनेंट के पा टर्न अच्छा मिलेगा ठीक है बॉल रुक के भी आता है तो एलेक्ष रॉस को लेने का जरूरत नहीं है येस गुलबदीन नाइप का इस मैच में रोल रहेगा बैट प्लस बॉल और इसको इस venue दोस्तों रास आ सकता है क्योंकि इसका balling में cutter use होगा ये hit the dick baller है तो दोस्त को फिलाल में नहीं लूँगा मुसाद्देख हुसेन इस मैच में लेने वाला हूं दोस्तों बट अगर balling first होता है ये अच्छा differential हो जाएगा क्योंकि तब इसको एक-दू विकेट मिल सकता है थोड़ा सा देखना इनके पास कितने baller है अगर number of ballers कम रहा तो दोस्तों इसक में मिरपूर में मुसाद्देख का देखो 53 मैच के बाद 26 का एवरेस 990 बैटिंग से performance है बाट बालिंग से सिफ 87 ओवर और सिफ 25 विकेट है specially अगर ऑपनेन के बास left-handed बैठ हर रहा मैं अभी discuss भी करने वाला हूं दोस्तों तो दोस्तों इसका roll जादा रहेगा still ball first ले सकते हो इस venue में ball first के आएगा यह दोस्तों बालिंग से value प्रोवाइट कर लेगा the skin yes go to player है दोस्तों must have है both condition है और अगर ball first हुआ captain बना सकते हो क्योंकि यहां भी मिरपूर में first innings batting करना बहुत मुश्किल है the skin और शोरीफुल को cap bc balling first जरूर बनाओ उस्मान कादीर बालिंग first हुआ टीम में जरूर रखो लेक ब्रेक बॉलर है बट एक चीस में बताऊंगा लेक ब्रेक बॉलर मैंने notice किया मीरपूर का जब मैं stat analysis कर रहा था ना first day से लेक ब्रेक बॉलर का हलत इस ground में सबसे खराब है मतलब उनका performance सबसे खराब होता है और जिस बॉलर के पास pace ज़ादा है वह ज़ादा effective हो जाता है मीरपूर में ऐसा मैंने जब notice कर रहा था ना मतलब strike rate देख रहा था average देख रहा था बॉलर का तब निकला तो दोस्तो तसकीन आमिद आपके लिए बहुत अच्छा है यह deck में भी hit करेगा आगे भी डालेगा और इसके पास pace भी है कमाल का cap VC choice है उस्मान कादिर yes as a player रखूँगा but not as cap VC जितना भी spin हो जाए बढ़ हां leg break baller का overall performance इस venue में बहुत अच्छा नहीं है तसकीन का form भी बहुत तगरा है 4 over में 2 wicket है 4 over में 1 wicket है 2 में 1 है 2 में 0-4-1 balling first यह wicket less कभी भी नहीं जाता है मतलब जादा तर match में यह wicket less नहीं जाएगा balling first उस्मान कादिर yes तगरा option है as a player balling first मैं लूँगा balling second मैं शायद सोचू बट balling first मैं ले लूँगा देखो एक आदा विकेट मिल सकता है but cap विसी नहीं बनाऊंगा क्योंकि यह quality international baller है इसलिए मैं रखूंगा domestic leg break baller को मैं इस ground पे शायद ही try करूँ शौरीफुल आपके लिए captain choice है last match में भी 3 wicket 3 या 4 निकाला और यह तो first match 3 wicket निकाला था जो head trick था last 3 ball में 3 wicket मिला था मैंने इनको exchange पे भाई भी किया था मीरपूर में इसका 23 innings में 29 wicket है और इस बंदे का देखो तस्कीन का देखो मीरपूर में 45 match में 59 wicket कमाल का record है तस्कीन और मुस्तफी जूर्गा इस ground में ठीक है और तस्कीन last match में 4 over में 1 wicket के निकाला सता ही stand बना यह ना मेरा last match में vice captain था हम लोग का mini jail almost crack हो गया था मैंने मिठून को ने लिया था जखीर को लिया था जिसका hit weight record बहुत गंदा था अगर मैं लेता मिठून को तो दोस्तों उस match में मेरा mini jail आ जाता अब भी राइटी बेटर केंगे इस दोस्तों इसका roll रहेगा ठीक है ओपिनिंग बॉलिंग last match में भी अच्छा खेला था दोगे निकाला था अपिनिंग बॉलिंग तसकीन शौरिफुल गुलबदी नाइप डेत में शौरिफुल तसकीन उस्मान कादिर यह ओवर्स डिस् सेंट लाल के लिए देखोगे तो अपनिंग के बास अगर लेफ्टी बैटर रहा स्पेशली तो ज्यादा बिटर है मैं इस पॉइंट में आऊंगा मुसादिक के पॉइंट में उस्मान कादिर का देखो 18th डाला last match में बट यह basically date में तसकीना में तो शौरिफुली करेगा last 13 ओबर 18th 19th और 20th ओबर अराफट सैनी पाउर प्लेम में डाल दो दिखेगा इस मैंच में ओबर कट डाउन पही और प्लेयर से रिकॉट चेक आउट करना मुझे नहीं लगता कि चेंजिस होना चाहिए टीम अच्छा कर सकता है इस मैंच में अगर बॉल फर्स्ट वा प्ले शाकीब ने आउट किया है मुझे बॉल लिंग से इंपॉर्टन लग रहा है ठीक है और सैम आयूप का अगर देखोगे तो नभी नभी ने अब तक आउट नहीं किया बट इसको दिक्कत होगा नभी से मेरे साब से इस मैच में होना चाहिए इर्फान शुकूर को शाकीब फिर हारा फिर तीन जीता बैक टुबैक सही है चोईस ठीक है बावर आजम राइटी बेटर और ब्रेंडन किंग राइटी तो मैं इसलिए बता रहा हूँ अरफद सनी को रोल रहेगा बावर को कैप्टेन मत बनाना बट येस ऐस प्लेयर दोस्तों बावर को इस मैच में जालेगा क्योंकि दोनों राइटी है तो ब्रेंडन को मैं नहीं लोगा शायए टीम से भी डॉप हो जाए अब देखो इनका ना लेफटी बेटर मिल्ल ओर में आता है फैजल शकीप और शमीम तीन लेफटी बेटर है मिल्ल ओडर में तो यहां पे मिल्ल ओवर में दोस्तों आफस्पिन मुसादिक उसेन आपको दिख सकता है अगर बॉलिंग फर्स तो अग्रा डिफेंशल च्वाइज है और उस्मान का अधिर के अगेंस्ट भी दोस्तों यह लोग चार्ज करेगा अब आइदर उस्मान को विकेट लेगा या फिर उस्मान को यह लोग रन बनाओ फैजल मेहमुद मैं नहीं लूँगा इस वेन्यू में इसका टफ होगा खेलना अठ्रा का अवरेज मिरपूर में सौल इनिंग में 280 रन है शकीब मिरपूर में देखो 75 मैं 24 का अवरेज से 1491 रन है एवरेज देखो कितना कम है इतना क्वालिटी प्लेयर होने के है नुरूल हसान क्या इसको ऐसा प्लेयर लेना है देखो इर्फान शुकुर से यह बैटर है इस्पिशली बैट फस्ट प्लस इनका बॉलिंग ज्यादा तक रहा है तो दोस्तों यह विकी से भी पॉइंट देगा ठीक है तो ठीक है मेरे साब से नुरूल ज्यादा बेटर ह अजमतुला उमरजा अगर बैटिंग फस्ट हो तो कैटिन बनाना इसका बैटिंग पक्का आने बाला है बैटिंग फस्ट में बट प्रॉलिम क्यागी अब तक इस वेन्यू में हर एक इनिंक चेज़ हुआ है तो यह बॉलिंग फस्ट भी अच्छा कैप्टेन है बॉलिंग ज्यादा सही लग रहा है बेटिंग से भी पॉइंग फस्ट में बालिंग से भी पॉइंग निकाला था कमाल का चोईस है प्रॉब्लम क्या पता है सिर्फ इसका प्रॉब्लम है कि इसको अगर टीम ने एक ओवर दे दिया ना तो दोस्तों यह खराब करेगा अधर वाइस द एक इस इनिंग में 44 विएट है 291 रन है अच्छा रिकॉर्ड है मिरपूर में अजमत दुल्ला का रिकॉर्ड देखो आठ इनिंग में सिफ 67 रन सिफ 67 25 ओवर सिफ और 7 विएट है ठीक है इसका रिकॉर्ड ज्यादा अच्छा नहीं है मिरपूर में शमीम हुसेन यह एक और लिफ्टी बैटर है और इसका बॉलिंग से पर्फोर्मेंस देखो एक ओवर वाला पार्ट चोड़ो तीन में तीन में तीन चार में दो चार में दो दो जोस्ति यह बैट बल दोने से करेगा पॉइंट मतलब कमाल का चॉइस रहेगा आपके लिए ठीक है हसान मेहमूत बैर अबुहिदर को एक ओवर मिला देखो एक चीज़ क्या आपकर आड करूंगा अजमत अबुहिदर अगर खिला ना अजमत उल्ला इस ट्रीम का ठर्ट पेसर होगा असान मेहमूत तो डेट करेगा उसके साथ ना अबुहिदर भी करा सकता है और अजमत अबुहिदर नहीं खि है तो हसान महमूद नहीं इस बार स्टार्ट होते वह दिखेगा आपको महधी असान से ठीक है उसके बात हसान महमूद आएगा हसान महमूद बिसिकली डेट करता है और में अबुहिदर डेट में आ जाएगा ठीक है अगर विकेट कम गिरा अगर ज्यादा गिरा तो दोस्त बावर एजम के साथ बहुत ज्यादा मैंच अपनी है कादीर के वो इन्होंने रन बनाया मुसाद देखके गके गेंस 17 बाल में 16 मुसाद देखके अगिंस 17 बाल में 16 बीट ब्लस यह स्पीन बॉलिंग कर दोस सकता है राफत करेंस मुझे लग रहा है इसेगा ब्रैंडन किं में तस्कीन ने चार बार आउट करें है 42 बॉल में सिफ 30 रन कंसीड किया और चार बार आउट किया है शौरिफुल 10 में 20 शकीबल हसान अगेंस्ट मुसाद देख 28 बॉल 44 नेक विकेट बाकी किसी के साथथ नहीं है सुनी ने दो बार आउट किया शकीब को जो लिफ्टी बैटर है राइटि को भी दिक्कत देगा लिफ्टी को भी दिक्कत देगा नुरल असान के अगेंस्ट तस्कीन शौरिफुल अराफर्ट तीनो का है नुरूल का भी रिकॉर्ट बहुत अच्छा नहीं है बट मुझे लगते हैं किसे पॉइंट करवा देगा सेफ ऑप्शन है शौरीफुल का तीन विकेट है अगेंस्ट महिदी असन तो महिदी असन डेट में शाय दी जाधा रन बनाया देखो शौरीफुल और हेट तसकीन का इस मैच मे पफोर्फुलंस अच्छा वोगा अगर बॉलफर्स्ट जो भी बॉलफर्स परेंगा न वो अपरेंड होगा इस ग्राउंड में बॉलarlिंग फ़र्स्ट वाला टीम से आपको बॉलर बैक करना पड़ेगा एक देखो रंगपूर ने 183 बनाया था लास्ट मैच में जब सिले पर वहां पर रन बनता है रोंगपूर बाबर ने 62 ओमर जैने 32 नूडल 26 ब्रैंडेंग 20 बेस्ट बॉलर में दियासान थीन विकेट था देपो में दियासान इन से थीन विकेट था अजमतुल्ला हसान महमुद का दो विकेटीच नभी शकीब का वान विकेटीच डीडी चेस क वाल फस अच्छा कर सकता है अब चलते हैं लोग ड्रीम लावन में तसकीन शोडीफुल को जाता हुए कि नहीं मिला एक बड़ा रिज़न है इसका बाबर आजम पावर प्ले में इन दोनों को खेल लिया था अब चलते हैं फटापट से दोस्तों ड्रीम लावन टीम में और यहां पर बैटिंग सेक्शन से मुझे रिस्क लग रहा है बहुत ज्यादा इस मैच में धाका में मैच है तो फिलाल मैं सैम आयूप को भी नहीं ले रहा हूं अगर फिल्डिंग फर्स्ट होता है चलो सोच सकता हूं बट अगर बैटिंग फर्स्ट होता हूं मतलों चकीब तो लेना है नहीं मेरा मन कर रहा है को लहां तुट है बॉलिंग सेकंड हो रहा है तो मैं अरफ़त को लूगा तो फिल्डिंग यह रहेगा टीम और इसमें जो मेरा कैप बन रहा है ना वह कॉन बनेग मैं इस पार महर्जाइक के साथ नहीं जूँँगा मैं इस पार महेदी हसान को बना दूँगा कैप्टेन और भाइस कैप्टेन मैं फिलाल के लिए बना रहा हूं शक्कीबल हसान को क्योंकि ये वेन्यू दूस्ते स्पीनर को सुपोर्ट करेगा और इसका बैटिंग से प्रोमोशन हो सकता है फिलाल ये रहेगा कवरेज अगले मैच के कवरेज अब डिमो टीम के साथ मिलते हैं हम लोग मैच टैम पर टैलीगरम पर तब तक वीडियो को लाइक नहीं गया तो लाइक करना है दोस्तों को साथ वीडियो को शेयर करना है और जुनना है टैलीगरम थैंक्यू एस मिलते है मैं अच्टन बेख्ट अलीरा में